लगातार बना हुआ है उससे लेकर दिवाली को लेकर असबार confusion है किस दिन त्योहार मनाया जाए इससे लेकर अस्मंजस है 31 अक्टूबर को दिपावली मनाई जाए 1 November को मनाई जाए जोतिशा चारियों और पुजारियों की राय अलग-अलग है लेकिन किस दिन दिवाली मनाई जाए अब ही की जानने की भी कोशिश की आपको बताएंगे किस दिन दिपावली का पूजन आपको करना है 31 अक्टूबर या 1 November दिपावली कब हिंदू की यही कमी है और हिंदू समाज के जितने भी जो यह संगठन चलाते है इनको सोचना चाहिए कि देश में एक पर्व मने आ रही है दिपावली तारीख पर उल्जन खत्म मैं अपिल करता हूँ सबी से कि देश के अंदर एक पर्व होना चाहिए महाकाल के दर्बार से तारीख तै दिपावली ऐसा त्योहार जिसका हमें साल भर इंतजार रहता है मा लक्ष्मी आएंगी घरों में खुशिया लाएंगी लेकिन जतना इंतजार है उतने ही लोग असमंजस में क्या आखिर दिवाली है कब उधर जोतिशा चारियों के बीच विवाद चल रहा है सभी लोग पूछ रहे हैं कि 31 अक्टूबर या 1 नवंबर दिपावली कब तो अब असमंजस की बात खत्म हो गई है क्योंकि महाकालिश्वार मंदिर के पुजारियों ने विवाद को समाप्त कर दिया है उन्होंने तारीख बता दी है कि दिपावली कब है सूर्य जब उधरी होता है उसकी क्षण भरकी भी यदि चाल में परिवर्तन होगा तो तीथियों में परिवर्तन हो जाएगा और जब तीथियों में परिवर्तन आ जाता है तो तेवारों में भी परिवर्तन आता है पावमत का आधार ते किया जाना चाहिए काशी और अयोध्या और उज्जेन अवंति का इन तीन जगे पे सारे विद्वान बेट के जो तीथी ते कर दे वो पूरे देश में मानना चाहिए महाकालेश्वार मंदिर के पुजारियों ने 31 को तारीख तै किया काशी में 31 अक्टूबर दिपावली मनाई जाएगी आयोध्या में दिपावली पर जलेंगे 25 लाग दिपावली बहाकालेश्वार मंदिर के पुजारी ने साफ किया है कि इस बार 31 अक्टूबर को दिपावली का तियोहार मनाय जाएगा 31 तारीख को दीप महुसव पर्व मनानी ते कर दिया है जोति पर्व दिपावली को लेकर भरम काख विद्वानों ने नेड़य निकाल लिया है धर्म शास्त्री वचनों द्रिश्यम पारंपरिक मतों के आधार पर सर्व समती से देश भर में 31 अक्टूबर को दीपावली मनाने को शास्त्रोचित बताया गया है 31 अक्टूबर को मनाई जाएगी क्योंकि अमाउस्या की रात्ती हमें 31 अक्टूबर की ही मिल लही है उधिया तिथी में आप एक नॉवंबर को जाते हैं लेकिन एक नॉवंबर को साथ सम्मर्ध दीपावली माने नहीं है दीप महुत्सव के दोरान भाकाल मंदिर में दीप जलाए जाएगे और स्रीमित संख्या में भुल जड़ियों का प्रदर्शन किया जाएगा उधर आयुध्या में भगवान राम के भव्वे मंदिर में विराजमान होने के बाद इस बार का दीपोत्सव त्रेता युगीन आयुध्या को प्रदर्शित करेगा जिस तरह भगवान राम लंका विजय करके आयुध्या लोटे थे आयुद्यावासियों ने दीप जलाकर उनका स्वागत किया था वही दुरिश्य एक बार फिर दीपोत्साओ के दर्मियान विभिन तरीकों से फ्रदर्शित किया जाएगा मतलब तारीख भी तै हो गई 31 अक्टूबर को दीपावली होगी और पूरे देश में इसी दिन दीपों का तिवहर बनाया जाएगा